बच्चों क्या हाल चाल, मस्त एकदम। तो alternating current का लेक्चर नंबर 2 और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सर्किट थ्योरी। सर्किट थ्योरी में क्या होगा कि ये जो alternating current है या ये जो ऑल्टरनेटिंग पोटेंशियल है, इसको हम अप्लाई करेंगे किसी रेजिस्टर में या किसी कैपेसिटर में या किसी इंडक्टर में, और उसके बाद कैसे चीज़ों को डील करना है ये चीज़ समझेंगे। आज के लेक्चर में तो हम प्योर रेजिस्टर में अप्लाई करेंगे, प्योर कैपेसिटर में और प्योर इंडक्टर में। उसके बाद अगले लेक्चर से हम कंबाइन करना स्टार्ट करेंगे, रेजिस्टर इंडक्टर, रेजिस्टर कैपेसिटर, है ना, अलग अलग सर्किट्स देखना स्टार्ट करेंगे, सर्किट थ्योरी। तो आज तो बहुत बेसिक्स पढ़ाएंगे इसकी, पर बहुत इंपॉर्टेंट होगा आज का लेक्चर। जो बातें बताएं उसको अच्छे से नोट कर लेना और समझ लेना। चलिए शुरू करते हैं यार, बातें खत्म करते हैं। My name is Alakh Pandey and this is your beautiful channel Physicswallah. निकालो भाई कॉपी और पेन और शुरू करो ये खूबसूरत सा lecture. A very good afternoon to all my dear students, या वेरी गुड मॉर्निंग और अ वेरी गुड इवनिंग और अ वेरी गुड नाइट, जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो। जो बच्चे चाहें वो हमारी वेबसाइट www.physicswalaalakpandey.com पे जाके इस लेक्चर के PDF notes download कर सकते हैं। हाँ तो भाई आज हम पढ़ेंगे सर्किट थ्योरी। सर्किट थ्योरी, ठीक है, पहला लेक्चर ले लेते हैं इसका। आज हम पढ़ेंगे कि जब alternating current किसी प्योर रेजिस्टिव सर्किट में या प्योर इंडक्टिव सर्किट में या प्योर कैपेसिटिव सर्किट में आता है तब क्या क्या होता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करने जा रहे हैं प्योर रेजिस्टिव सर्किट, ऐसा सर्किट जिसमें सिर्फ एक रेजिस्टेंस हो, इंडक्टर कैपेसिटर ना हो। चलो भाई, तो हमने यहाँ पे एक जूम जाम जूम जाम जूम जाम जूम यानी रेजिस्टेंस बना लिया और कनेक्ट कर दिया इसको एसी सोर्स से। ये एसी सोर्स होता है। इस एसी सोर्स से जो ईएमएफ आ रहा वो है V is equals to V naught sine omega t। सबको पता है एसी पोटेंशियल इस टाइप का होता है, E is equals to E naught sine omega t या V is equals to V naught sine omega t। अब इसकी वजह से इस रेजिस्टेंस में किस तरह का करंट आएगा, किस तरह का करंट। वैसे तो alternating current का डायरेक्शन लगातार बदलता रहता है। मान लेते हैं किसी इंस्टेंट पे करंट ऐसे जा रहा है, मैं फिर से बोल रहा हूं, alternating current का डायरेक्शन लगातार बदलता रहता है, एक बार इधर, एक बार इधर, एक बार इधर, एक बार इधर, एक सेकंड में 100 बार, अगर फ्रीक्वेंसी 50 है। खैर हमने मान लिया किसी इंस्टेंट पे करंट इधर जा रहा है। इस इंस्टेंट पे हम इस सर्किट पे किरचॉफ लॉ लगाएंगे। किरचॉफ लॉ, ये बन गया हमारा क्लोज लूप। अब यहां से क्या लिखोगे, V, और इसके लिए क्या लिखोगे, minus I R is equals to 0। Kirchhoff law आता है भाई, करंट भी इधर पाथ भी इधर, तो माइनस लिखेंगे, माइनस I R. अब यहां से हम लिख सकते हैं V is equals to I R, बड़ा सिंपल है। यहां से I is equals to V बटे R, अरे बड़ा सिंपल था, रेजिस्टेंस में V potential लगाया तो V is equals to I R। अच्छा, अब V की जगह आप लिख सकते हो V naught sine omega t upon R, बोलो लिख सकते हैं। ध्यान से देखो, ये करंट की इक्वेशन बन गई, V naught constant है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू, इसका एम्पलीट्यूड, R resistance constant है। क्या हम ऐसे लिख सकते हैं I is equals to I naught sine omega t? सोचो सोचो सोचो, ये भी कांस्टेंट ये भी कांस्टेंट, दोनों को हटा के नया कांस्टेंट ले आए I naught. What is I naught? I naught is the peak current, maximum current. तो हम बोल सकते हैं I naught क्या है, I naught is equals to V naught by R and this is the peak current. Current vary करता रहेगा, ये उसकी maximum value, and this is peak EMF या पीक पोटेंशियल बोल लो। तो आप ध्यान से देखो ये करंट भी कैसा है, पोटेंशियल जैसा ही है, साइनोसोइडल साइन का graph, I is equals to I naught sine omega t और यहाँ V is equals to V naught sine omega t। बड़ा सिंपल था, किरचॉफ लॉ लगाया, लूप बंद किया, यहाँ से करंट निकल रहा है, बैटरी जैसा समझ लो तो इसको V, current भी इधर पाथ भी इधर, माइनस IR, close loop में क्या होता है, जीरो होता है, sum of potential, V is equals to IR, I is equals to ये हमने कहा ये भी कांस्टेंट ये भी कांस्टेंट, दोनों को हटा के I naught लिख दिया। What is I naught? Peak current. अब आपको एक चीज आज समझनी है जो कि होगा फेज डिफरेंस। फेज डिफरेंस आज के लेक्चर में समझना है, यहाँ फॉर्मूला बता दे रहे वैसे है बड़ा आसान। फेज डिफरेंस ये क्या है, ध्यान से, ये है phase of V minus phase of I का mod, phase of V minus phase of I का मॉड। अब वो फेज क्या होता है, ये जो साइन के साथ जो लिखा है ना ये फेज है, कुछ जो लिखा हो अंदर, ओमेगा टी लिखा हो, omega t plus pi by 2 लिखा हो, omega t plus pi by 3 रखा हो, इसके अंदर जो भी लिखा हो साइन के बाद, that is phase, sign के बाद कॉस के बाद। तो हम बोलेंगे v का फेज कितना है ओमेगा टी, I का फेज कितना है साइन के साथ omega t, omega t minus omega t 0, यानी यहां पे बच्चों कोई फेज डिफरेंस नहीं है। तो हम लिखते हैं current is in phase with resistor, sorry with potential, very sorry, current is in phase with potential. Current potential के ही फेज में है। इसका मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब ये हुआ कि जिस तरह का पोटेंशियल का कर्व होगा एग्जैक्टली वही कर्व करंट का होगा। जब पोटेंशियल मैक्सिमम होगा तब करंट मैक्सिमम होगा, जब पोटेंशियल मिनिमम होगा तब करंट मिनिमम होगा। इस चीज को हम दो चीज से समझेंगे अभी, एक होगा phasor diagram, एक होगा वेव डायग्राम। नई नई चीजें आने वाली आज, मजा आएगा। phasor diagram जैसे बता देंगे एकदम पकड़ लेना, कभी गलत नहीं होगा। और आज के लेक्चर की चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होगी अपकमिंग लेक्चर्स के लिए, क्योंकि phasor diagram बनाना आपको आना चाहिए। चलो, तो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में करंट और पोटेंशियल एक तरह के होते हैं, सेम तरह का फेज होता है उनका। मिटा रहे हैं इसको, मिटा रहे हैं, ओके। अब हम सीखेंगे इसका phasor diagram. phasor diagram इसमें क्या करेंगे आप, इसमें आप यहां पे पहले बनाओ ऐसे, इस एक्सिस को बोल दो टाइम की एक्सिस। अब हम इसमें v plot करेंगे। क्या प्लॉट करेंगे? V। जरा v की इक्वेशन बताओ, v is equals to v naught sin omega t। मैंने कहा एक काम करते हैं, ऐसे एक एरो बनाते हैं v naught, और मान लेते हैं कि यहां से यहां घूम के एंगल बना ओमेगा t। ये कुछ एंगल है, ये एंगल कितना बना ओमेगा t। भाई साइन के साथ तो एंगल ही होता है ना कुछ, तो ये ओमेगा t। अब सुनो सुनो, ध्यान सुनो, ध्यान सुनो, इस एरो का y axis पे प्रोजेक्शन, इस एरो का y axis पे प्रोजेक्शन, ये इस एरो का y axis पे जो शेडो बन रहा है, ये कितना होगा? देखो इस तरफ लोगे तो v naught cos omega t और इस तरफ लोगे तो v naught sin omega t। भाई इधर क्या होता है cos theta, इधर क्या होता है sin theta. तो ये प्रोजेक्शन हो जाएगा v naught sin omega t। ऐसे डायग्राम को हम बोलते हैं phasor diagram. अब देखो इसमें क्या होता है, इसमें जो लेंथ ऑफ एरो होती है, जो एरो बनाई है, लेंथ ऑफ एरो होती है, ये रिप्रेजेंट करती है पीक वैल्यू को, ठीक है। ये पीक वैल्यू की v not की वैल्यू इतनी है, ठीक है ना। और ये जो y axis पे प्रोजेक्शन है, प्रोजेक्शन ऑन y axis, ये रिप्रेजेंट करता है आपके किस चीज को, इंस्टेंटेनियस v को, कि v कितना है। ये रिप्रेजेंट करता है v is equals to v naught sine omega t, यानी किसको, इंस्टेंटेनियस वैल्यू को, इंस्टेंटेनियस वैल्यू।
अब एक बात बताओ, करंट का एंगल क्या है, करंट का फेज क्या है? I is equals to I naught sine, अभी वेव डायग्राम बना के भी समझाएंगे कि ये मतलब क्या हो रहा है अंदर। I is equals to I naught sine omega t, इसका फेज भी ओमेगा टी है, पर जो करंट की वैल्यू है वो ऐसी होती है, I naught is equals to क्या लिखा था, V naught by R। तो V naught से थोड़ी छोटी होगी रेजिस्टेंस से डिवाइड। तो एक काम करते हैं, बनेगा तो इसी पे करंट भी, क्योंकि एंगल इसका भी ओमेगा टी है, बट वैल्यू थोड़ी छोटी ले ली, एरो की लेंथ थोड़ी छोटी कर दी, ये हो गया आई नॉट. बोलो समझे? थोड़ा सा छोटा है पीक करंट पोटेंशियल से, तो वैल्यू थोड़ी सी छोटी की बट एंगल वही रखा। अब इसका वाई एक्सिस पे प्रोजेक्शन, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा I naught sine omega t, Y axis से प्रोजेक्शन। या तो v का देख लो या तो I का देख लो, दोनों की कौन सी वैल्यू है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू। तो y axis का प्रोजेक्शन रिप्रेजेंट करता है इंस्टेंटेनियस वैल्यू को, एरो रिप्रेजेंट करता है पीक वैल्यू को, और ये एंगल ये रिप्रेजेंट करता है फेज को। दोनों सेम फेज में है तो एक साथ बनाया। देखो ऐसा बनाते हैं अच्छी किताबों में, बट जब हम सवाल सॉल्व करेंगे तो बार बार इतना हम वहां पे जाम नहीं पालेंगे। हम सवाल सॉल्व करते वक्त इसका एक सिंपल सा phasor diagram बनाएंगे, बहुत ही सिंपल। सर दोनों में से करेक्ट कौन है? देखो ज्यादा करेक्ट ही है, बट सवाल सॉल्व करते वक्त हम ऐसे बनाएंगे, ऐसे। ये हो गया VR, ये हो गया current I, potential in resistor, current, दोनों किसमें है? Same phase. Straight line बना दिया, दोनों किसमें हो गए? Same phase. तो नोट करें इतना, फिर वेव डायग्राम बनाए इसका। चलिए बना लिया इसको, आइए देखते हैं इसका wave diagram. Wave diagram, phase diagram समझ में आ गया? हाँ, सीधा सीधा लाइन खींच दो अगर साथ में है तो ऐसे ऐसे हो गया phasor diagram, <laughs> phasor diagram. अब देखो जरा इसका वेव डायग्राम, कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करने के लिए बता रहे हैं, आगे सवाल सॉल्व करने में इन सबका कोई मतलब नहीं होगा। वेव डायग्राम क्या बनेगा? ये टाइम, इस पे आओ, v को प्लॉट करें। V क्या है? V naught sine omega t। देखो साइन का ग्राफ ऐसे बनता है, सबको पता है, ये बनता है साइन का graph, V is equals to V naught sine omega t। बोलो क्लियर है? हाँ, अब सही है, बराबर बना। तो ये हमारा बन गया v का ग्राफ, तो हमने बोल दिया v by v is equals to V naught sine omega t, ये साइन का कर्व होता है। अब आओ I का ग्राफ बनाए, भाई I की भी वैल्यू यही है, I naught sine omega t, और I इसके साथ इन फेज है, भाई साइन ओमेगा टी एकदम सेम फेज में है, तो यहां से करंट भी स्टार्ट करो। बस एक बात ध्यान देना कि करंट की वैल्यू इससे थोड़ी सी कम होगी। भाई करंट कैसे आ रहा है? I naught is equals to V naught by R से, तो ग्राफ ऐसा ही बनेगा, इसी के फेज में बनेगा ऐसे, ऐसे ऐसे ऐसे। अब ध्यान से देखो, जब पोटेंशियल जीरो हो रहा तब करंट भी जीरो हो रहा, ये करंट का ग्राफ I not sign. जब पोटेंशियल मैक्सिमम हो रहा करंट मैक्सिमम, जब पोटेंशियल मैक्सिमम नेगेटिव साइड में तब करंट मैक्सिमम नेगेटिव साइड में, जब पोटेंशियल फिर से मैक्सिमम करंट फिर से मैक्सिमम। बात समझ में आई? इसको बोलते हैं सेम फेज में होना। अब फील हो रहा है कि करंट और पोटेंशियल साथ साथ मैक्सिमा साथ साथ मिनिमा अचीव करेंगे, किसमें? प्योर रेजिस्टिव सर्किट में। नोट कर लीजिए। अब इसमें सवाल कराने की कोई जरूरत है नहीं, क्या ही करोगे इसमें, आसान है। <coughs> आई नॉट पकड़ लो, we not by are आता है और सेम फेज में होते हैं, ठीक है। इंडक्टर इंडक्टर में सवाल कराते हैं, चलो नोट कर लिया, ओके। नेक्स्ट हेडिंग लगाइए जो कि इंपॉर्टेंट है, प्योर इंडक्टिव सर्किट। इसमें तो कुछ हुआ ही नहीं सर, ये सब तो हम भी कर लेते घर में बैठ के, कंचे खेल रहे थे। Pure inductive circuit, pure, आओ अब आओ अब बताते हैं। प्योर इंडक्टर से तो डर ही लगता है सर। Pure inductive circuit, तो इंडक्टर कैसे बनता है? ऐसे जुलूम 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 ऐसे बनता है इंडक्टर। और यहां लगा दिया हमने एसी सोर्स। इंडक्टर के लिए हम लोग एल बोलते हैं ना, सेल्फ इंडक्टेंस एल। किसमें होती है इसकी वैल्यू? हेनरी में। किसमें? हेनरी में। अच्छा, मान लेते हैं जो पोटेंशियल अप्लाई किया, this is V is equals to V naught sine omega t। आओ अब करंट निकालते हैं कि इन फेज है या इन फेज नहीं है। एक समय के लिए मान लेते हैं कि करंट इस तरफ है, एट सम इंस्टेंट, किसी एक पर्टिकुलर समय पे करंट ऐसे है। अच्छा, आपको पता है इंडक्टर की प्रॉपर्टी क्या होती है? जो भी चेंज हो रहा हो उसको अपोज करो। तो अभी करंट इधर आना चाह रहा तो ये इसको अपोज करके क्या करेंगे, इस तरफ करंट भेजेंगे, यानी ये कुछ ऐसे बैटरी बन जाते हैं। हाँ सर ये क्या बता रहे हैं? अरे इंडक्टर याद है, कड़क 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 UL, इसके पास क्या होता था? ईएमएफ होता था, कितना? L DI by DT। पढ़ा ये सब, फराडेज लॉ। इसके पास ईएमएफ होता है कि नहीं? L DI by DT। और ये क्या करता है? ये अपोज करता है जो भी चेंज हो रहा हो। अभी चेंज क्या है कि करंट इस तरफ आ रहा, तो करंट को इस तरफ भेजना चाहेगा, तो यहां पे ये ऐसे ऐसे एक बैटरी नहीं बन जाएगा, जिस बैटरी का ईएमएफ होगा L DI by DT। इसको चलो मान लेते हैं E। अब कुछ नहीं, किरचॉफ लॉ लगाना है, फिर से यहां से यहां लूप क्लोज करो, अप्लाई करो किरचॉफ लॉ। यहां से चलोगे, यहां से तो करंट निकल रहा है मान रहे हैं हम, तो ये प्लस में हो गया V, यहां आए, कहां से कहां गए, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस गए, यानी पोटेंशियल में फॉल हुआ, हाई से लो, यानी माइनस करना पड़ेगा, V minus E is equals to 0। कई लोग कह रहे हैं ये किरचॉफ लॉ कैसे लगाते हैं, <laughs> तो आपको यूट्यूब पे टाइप करना है और लिखना है किरचॉफ लॉ Physicswallah. ये किरचॉफ लॉ लगाने का तरीका, लूप हमने क्लोज किया, यहां से देखो करंट आ रहा है तो इसको प्लस we लिया, और यहां पे हम कैसे क्रॉस कर रहे हैं, प्लस से माइनस। जब भी प्लस से माइनस जाते हैं तो माइनस करते हैं ना, बैटरी के केस में ये बैटरी की तरह है, ये इंडक्टर किसकी तरह है, बैटरी की तरह, हायर से लोअर तो माइनस। यानी हम लिख सकते हैं V minus L di by dt is equals to 0। यहां से हम लिख सकते हैं L di by dt is equals to V। यहां से हम लिख सकते हैं di is equals to V by L into dt। इसको हम आगे लिख सकते हैं di is equals to V की वैल्यू बताओ, V naught sin omega t, V naught sin omega t upon L into dt। यहां तक नोट करो, di मिल गया है, I मिल ही जाएगा इंटीग्रेशन से। नोट करें पहले pure inductive circuit. सर क्या हो रहा है इसमें, कैपेसिटर में तो आसान था, डिवाइड कर दिया, तभी तो पढ़ा रहे हैं अलग से। Pure inductive circuit, inductor का काम क्या है, जो भी चेंज हो उसको अपोज करो। इसने यहां से इस इंस्टेंट पे करंट इधर भेजा, इसने कहा ना, जो भी चेंज होगा उसको अपोज करेंगे, अपोजिट करंट बनाया, इंड्यूस्ड करंट। और यहां पे एक बैटरी जैसा बन गया, इस बैटरी का ईएमएफ होता है L di by dt। और इस तरफ क्यों बनाया पॉजिटिव, क्योंकि ये इधर से करंट निकालना चाहेगा, इंड्यूस्ड करंट, इसको अपोज करने के लिए। उसकी हमको अभी डेप्थ में नहीं जाना। क्लियर है? किरचॉफ लॉ लगाया, यहां से करंट आ रहा था प्लस we, plus से माइनस तो माइनस we. ये कहोगे यहां से करंट आ रहा मतलब, यानी इसको थोड़ा सा भी बैटरी की तरह इमेजिन कर सकते हैं ना कि करंट यहां से निकला तो ये पॉजिटिव तो ये नेगेटिव, ठीक है। खैर यहां तक नोट करें, di is equals to V naught by L sine omega t dt लिख लिया। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आओ, di is equals to V naught by L sine omega t dt। एक काम करते हैं, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, दोनों तरफ इंटीग्रेट। अच्छा di का इंटीग्रेशन करोगे कितना आ जाएगा, I, di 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 जोड़ोगे, V naught क्या है, पीक वैल्यू, कांस्टेंट चीज है, L क्या है, सेल्फ इंडक्टेंस की वैल्यू है, coefficient of self inductance, constant बाहर निकालो। I is equals to V naught by L integration of sin omega t, sin omega t का इंटीग्रेशन होता है माइनस cos omega t, और ओमेगा से डिवाइड भी करना पड़ेगा। बोलो यस और नो। अरे यार sin omega t का इंटीग्रेशन क्या आएगा, माइनस cos omega t, और फिर ओमेगा है तो उससे डिवाइड करना पड़ेगा। बहुत बढ़िया। अच्छा यहाँ पर अब बताओ जरा, क्या ये भी कुछ I not Y not में बदलेगा क्या, कुछ बनेगा क्या sir? V naught by omega L छी छी माइनस कॉस ओमेगा टी, छी छी सर क्या हो रहा है ये, वो रजिस्टर वाला सही था। अरे बहुत आसान है, आज का लेक्चर एकदम पकड़ के चलो, अगले 2-3 लेक्चर में मजा आने लगेगा। V naught by omega थोड़ा सा याद करना है, माइनस कॉस ओमेगा टी। अब मैं आपको एक नई चीज दिखाऊंगा, ध्यान से देखो तो करंट भी थोड़ा बहुत हार्मोनिक, सिंपल हार्मोनिक टाइप का ही दिख रहा है। Sine omega t, cos omega t, ये सब अपनी SHM की इक्वेशन होती है। होती है सर, मैं भी ऐसे बिहेव करूंगा, मुझे पता है SHM क्या होता है। <laughs> मैंने 11th में भले ही छोड़ दिया।
थोड़ा बहुत तो पढ़ाई होगा ना। Y is equals to A sin omega t, ठीक। तो यार देखो ये भी कुछ कुछ हार्मोनिक इक्वेशन बन गई है यार। इस चीज को मैं I not लिख दूं तो काम बन जाएगा सर। लिख के बताइए, I is equals to minus I naught cos omega t। Sine में नहीं आया, साइन में नहीं आया, इसके साथ इन फेज नहीं है, ये साइन में नहीं आया। इन फेज होता तो I naught sine omega t आ जाता। खैर अभी बात करते हैं कि इसको हटा के आई नॉट लिख दिया क्योंकि अच्छा लग रहा है, क्योंकि अच्छा लग रहा है और कोई बात ही नहीं थी। <laughs> हमारा लिखने का तरीका ही यही होता है ना, I is equals to I naught sine omega t cos omega t। अब ये जो आई नॉट है इसकी वैल्यू कितनी होगी, अब ध्यान से देखना, कुछ नई चीज आने वाली है, ध्यान से। ये जो आई नॉट है इसकी वैल्यू कितनी है देख के बताओ, V naught by omega L। अच्छा आई नॉट की वैल्यू क्या V naught by are वगैरह होना चाहिए था कुछ? देखो आई नॉट की वैल्यू क्या है, V naught by omega L। ये आई नॉट तो V naught by are जैसा होना चाहिए, ये आर जैसा ही है बच्चों, it's like resistance. अभी समझने के लिए रिजेंबल ये रेजिस्टेंस से ही करता है। इसको हम बोलते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस। ओमेगा एल को हम क्या लिखते हैं, इंडक्टिव रिएक्टेंस। ध्यान से, I naught is equals to V naught by X L। Resistance का इक्विवेलेंट समझ लो इंडक्टर में। सर रेजिस्टेंस का इक्विवेलेंट ये नहीं है, नहीं, ये V naught by X L, R की जगह XL। देखो ध्यान से, V naught by omega L cos omega t लग रहा था I is equals to I naught cos omega t जैसा, लिख डाला, इसको इसके इक्वल कर दिया। फिर हमने कहा नीचे कुछ रेजिस्टेंस जैसा होना चाहिए, तो हमने कहा है, इसका नाम है इंडक्टिव रिएक्टेंस। लिखें इंडक्टिव रिएक्टेंस। देखो आज नई नई चीजें मिलेंगी, फिर अगले 2-3 लेक्चर मजा आएगा। इंडक्टिव रिएक्टेंस, इसकी वैल्यू कितनी है, ओमेगा एल। इसकी यूनिट क्या होगी, ओम। भाई इधर करंट लाना है, ऊपर पोटेंशियल है तो नीचे डेफिनेटली ओम ही तो होगा। एम्पियर कैसे आता है, वोल्ट अपॉन ओम से। एम्पियर कैसे आता है, वोल्ट अपॉन ओम से, तो इसको तो ओम होना ही पड़ेगा। यानी इंडक्टिव रिएक्टेंस की जो यूनिट है वो ओम ही है, तभी तो बोला लाइक रेजिस्टेंस। हाँ सर मजा आ गया। वहां पे क्या आया था, I naught sine omega t, मस्त। यहाँ पे कुछ अलग आ रहा, माइनस भी आ गया साइन ओमेगा टी के इंटीग्रेशन से, और V naught by omega L कुछ आ गया, उसको हमने आई नॉट बोला। हमने कहा देखो ये रेजिस्टेंस जैसा, तो इसको XL बोल लो, इंडक्टिव रिएक्टेंस। अब पता लगाएं ये इसके साथ इन फेज है कि नहीं, तो हम बता रहे नहीं है, पर आपको कैसे दिखेगा। इन फेज का मतलब ये चीज सेम हो, एंगल वो तो सेम है, पर यहाँ पे यही अलग है, फंक्शन ही अलग है साइन और कॉस का। तो एक काम करते हैं, इसको कोशिश करते हैं साइन के फंक्शन में ले जाने की।
क्या कोशिश करेंगे इसको साइन के फंक्शन में ले जाने की, ठीक है, कोशिश करते हैं। इसको मिटा लें, ये लिख लिया इंडक्टिव रिएक्टेंस। अब हम कोशिश करेंगे इसको साइन के फंक्शन में ले जाएंगे। देखो जरा, I is equals to minus I naught। क्या मैं cos omega t को sin 90 minus omega t लिख सकते हैं? Sin 90 minus theta is cos theta, sin 90 minus theta is cos theta। ये cos theta को मैंने sin 90 minus theta लिख लिया। अच्छा, माइनस साइन साइन में अगर अंदर भेजे तो अंदर नेगेटिव चला जाता है, पढ़ रखा होगा आपने, sine of minus theta is equals to minus sine theta। तो ये माइनस साइन उठा के हम अंदर भेज सकते हैं, बस अंदर पूरा माइनस माइनस लगाना पड़ेगा। तो I is equals to I naught sine omega t minus pi by 2। ओहो ओहो ओहो, क्या बात है। अब करंट भी साइन के फंक्शन में, V भी साइन के फंक्शन में। अब बताओ क्या दोनों इन फेज है? नहीं है। करंट और इसमें कितना फेज डिफरेंस है? पाई बाई 2, 90 डिग्री का। देखो यहां जो भी आए ना उसको कोशिश करो साइन के टर्म्स में लिखने की। तो cos theta को हम sin 90 माइनस थीटा लिख सकते हैं, तो लिख दिया। अब इसमें आपका सवाल बहुत जेन्युइन है कि इसको sin 90 plus theta क्यों नहीं लिखा? पूछो पूछो, sin 90 plus theta क्यों नहीं लिखा? sin 90 plus theta क्या होता है? cos theta होता है। वो भी मेरे दिमाग में भी यही सब आता था यार पढ़ते वक्त कि ये sin 90 plus theta लिख देते, क्या दिक्कत थी? सेकंड क्वाड्रेंट में भी sin positive है, sin 90 plus theta भी cos theta. बात यह है कि आपको यहां पे ओमेगा टी को पॉजिटिव लेके आना है लास्ट में। पकड़ लो अब ये बात, कोई भी पूछे तुमसे, अपने मन से कंफ्यूजन हटाओ। यहां पे ओमेगा टी पॉजिटिव आना चाहिए। तो अगर 90 प्लस थीटा लेते फिर माइनस अंदर भेजते तो ये भी माइनस होता है, ये भी माइनस नहीं है। ओमेगा टी को पॉजिटिव ही चाहिए, समझ गए? इसलिए sin 90 minus theta use किया, माइनस अंदर गया, वो पॉजिटिव हो गया। वहां पे sin 90 plus theta भी आप लिख सकते थे, बिल्कुल लिख सकते थे, बट उससे फिर ओमेगा टी नेगेटिव आता। अब साफ साफ आपको दिख रहा है कि पोटेंशियल और करंट में फेज डिफरेंस है। पीछे कौन है फेज में? ये इससे 90 डिग्री पीछे चल रहा है, इसका वेव फंक्शन इससे 90 डिग्री पीछे भाग रहा है। ये बना के दिखाएंगे, टेंशन नहीं। अभी एक लाइन लिख लो पहले, करंट लैग्स बिहाइंड, लिखो भाई पोटेंशियल, ईएमएफ लिखना हो ईएमएफ लिख लो, बाय 90 डिग्री। प्योर रेजिस्टर में क्या था? इन फेज, यहां पे इन फेज नहीं है। Current lags behind potential by 90 degree लिखें।
ये दिख रहा है फेज डिफरेंस इन दोनों में 90 डिग्री का। पीछे कौन है? ये माइनस पाई बाई 2 पीछे चल रहा है। नोट करें, बहुत नई नई चीजें आ गई हैं, छाप लें, कर लिया। चलो इसका phasor diagram बनाते हैं। उससे पहले एक बार जल्दी से जरा इसको रिवाइज कर ले, वरना ये तो दिमाग से जाने वाला है। तो हमने क्या किया कि यहाँ से करंट निकाला, हमने कहा ये बैटरी बन जाएगा, करंट को अपोज करेगा ऐसा, इसका EMF L DI by DT वैसा। फिर हमने कहा जब इसको हम क्लोज सर्किट बनाएंगे तो ये V plus में हो जाएगा और ये माइनस ई हो जाएगा। फिर V is equals to L DI by DT आया। फिर हमने DI की इक्वेशन बना के उसको इंटीग्रेट किया, इंटीग्रेट करके ये एक्सप्रेशन बना। फिर यहाँ तक पहुंचे, हमने कहा इसको I not लिख सकते हैं। I not लिखने के लिए V naught by omega L, हमें लगा कुछ रेजिस्टेंस जैसा, हमने कहा चलो उसको हम बोल देते हैं inductive reactance XL which is equals to omega L, जिसकी यूनिट ओम। फिर हमने कहा इसको I not मान लिया, पूरे को इसको I not मान लिया, I naught cos omega t। हमने कहा cos की जगह साइन लाने की कोशिश करते हैं तभी फेज क्लियर होगा भाई कि आगे पीछे। तो साइन लाने के लिए cos theta को लिखते हैं साइन 90 माइनस थीटा, 90 प्लस क्यों नहीं लिखा बता दिया, क्योंकि ये हमको पॉजिटिव ही चाहिए, ठीक है। साइन 90 माइनस थीटा, फिर ये माइनस अंदर गया, माइनस हो गया, ये आया। हमने कहा करंट इससे पीछे है 90 डिग्री, पीछे देखो, पीछे पीछे तो देखो, मिटा रहे हैं। ओके, आइए इसका phasor diagram बनाते हैं। इस पे सवाल कराएंगे यार। हाँ हाँ समझ रहे हैं, अरे हमको भी डर लगता था, कराएंगे इस पे सवाल। आओ पहले इसका phasor diagram बनाओ। तो इसका phasor diagram बनाएंगे हम। Let us draw the phasor diagram. अब बताओ दोनों एक के ऊपर एक आएंगे क्या? बिल्कुल नहीं आएंगे। आओ बनाते हैं phasor diagram. देखो पहले आप ऐसे बना लो, ये क्या है? V not, यहां से कितना आगे? Omega t। अरे भाई V is equals to V naught sine omega t, और डेफिनेटली इसका y axis पे जो प्रोजेक्शन होगा वो इंस्टेंटेनियस पोटेंशियल। खैर अब करंट कैसे बनेगा? करंट की वैल्यू बताओ, I is equals to I naught sine omega t minus 90 pi by 2, यानी करंट इससे 90 डिग्री पीछे है, 90 डिग्री पीछे, यानी यहां से पीछे जाओ 90 डिग्री और यहां पे बनाओ करंट। नहीं समझे भाई? आप एंगल इस तरफ पॉजिटिव ले रहे हो, ध्यान से देखो, आपने यहां से ये ओमेगा टी पॉजिटिव लिया कि नहीं? लेना भी चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन को आपने पॉजिटिव माना और ऐसे ओमेगा टी बनाया। तो हमें ओमेगा टी से कितना पीछे जाना है? ओमेगा टी से 90 डिग्री पीछे, तो ओमेगा टी से घूमते हुए 90 डिग्री पीछे, यहां से 90 डिग्री पीछे आ गए। ये इसका phasor diagram. इसको सिंपल तरह से एकदम बनाना हो तो ऐसे बना लो, जैसा हम आगे बनाएंगे, आगे हम ऐसा बनाएंगे। देखो ये ये हो गया VL और ये हो गया करंट I। कितना पीछे है? 90 डिग्री। बात क्लियर है? सॉरी, इसको V लिखो, V और कितना पीछे है इससे? 90 डिग्री। बात खत्म। Current lags behind potential by 90 degree है। झूम झाझूम बताने की जरूरत ही नहीं। एक्यूरेट दोनों में से ये ज्यादा है, phasor diagram इसको बोलते हैं, पर क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त हम उसको यूज करेंगे। रजिस्टर में याद है क्या हुआ था? जिधर V था उधर I था, पर यहां ऐसा नहीं है, यहाँ पे I V से 90 डिग्री पीछे। क्लियर है सर? वेव वेव, हाँ वेव बताते हैं, बता रहे, नोट करो। ओके, दिल ने तुमको चुन लिया है, तुम भी इसको चुनो ना, ख्वाब को ही ये देखता है, तुम भी सपने बुनो ना, दिल ये मेरा तुमसे कुछ कह रहा है, सुनो ना, दिल ये मेरा तुमसे कुछ कह रहा है। अब देखो करंट इससे 90 डिग्री पीछे है, पीछे है मतलब आओ समझते हैं, पीछे का मतलब समझते हैं। V is equals to V naught sin omega t, I is equals to I naught sin omega t minus 90 degree. एक बात बताओ, जब टाइम जीरो है तब दोनों की वैल्यू बताओ। T को जीरो रख दो, V की वैल्यू कितनी आएगी? 0, sin 0 is 0। T को जीरो रख दो, ये कितना आएगा सर? ये कुछ आएगा, ध्यान से दो, टाइम को जीरो रखो, टाइम को जीरो रखोगे तो ये कितना आएगा? जीरो आएगा, सही है। टाइम की एक्सिस है, टाइम को जीरो रखा, v की वैल्यू जीरो आई, सही। यहां पर t को जीरो रखो, ये तो चला जाएगा, -9 पाई बाई 2 बचेगा, यानी माइनस साइन 90 यानी -1, तो करंट की वैल्यू माइनस I not होगी। जब टाइम जीरो रखोगे तो ये तो जीरो हो गया, पर ये -90 यानी sine -90, minus sine 90 is -1, minus I naught, यानी इस टाइम करंट अपनी नेगेटिव मैक्सिमम पे होगा। यहाँ समझ रहे हो, इससे 90 डिग्री पीछे है। जब ये मैक्सिमम पे पहुंचेगा तब करंट यहां पहुंचेगा, बात समझ रहे हैं? जब ये मिनिमम पे पहुंचेगा तो करंट उस टाइम मैक्सिमम पे पहुंचेगा। ऐसा ग्राफ बनेगा।
ये इससे 90 डिग्री पीछे है, वही साइन का ग्राफ, बट ये स्टार्ट इससे 90 डिग्री पीछे हुआ है। इसको आप माइनस कॉस का ग्राफ भी कह सकते हो। कॉस का ग्राफ एक्सिस के ऊपर या नीचे से स्टार्ट होता है, ओरिजिन के ऊपर या नीचे से स्टार्ट होता है। कॉस ग्राफ ओरिजिन के ऊपर या नीचे से स्टार्ट होता है। नीचे से इसलिए हुआ क्योंकि ये माइनस कॉस का ग्राफ था, माइनस कॉस ओमेगा टी आ रहा था ना। देखो ये बन गया I is equals to I naught sine omega t minus pi by 2। और भी वैल्यूज रख के भी कर सकते हो, बिल्कुल मना ही नहीं है, बट हमने बता दिया कि पहली वैल्यू चेक कर लो, ये जीरो आ रहा है टी रखने पे, ये टी रखने पे माइनस I not, उसके बाद साइन का कर्व ये भी है, साइन का कर्व ये भी, तो जहां जहां ये मैक्सिमम वहां वहां करंट मिनिमम, जहां जहां पोटेंशियल मिनिमम वहां वहां करंट मैक्सिमम। ये इसमें इंपॉर्टेंट है। करंट मैक्सिमम तब होगा जब पोटेंशियल मिनिमम होगा एंड वाइसे वर्सा। फील हुआ? हाँ सर अब फील हो गया, बहुत बढ़िया। छाप लें, सवाल करें इस पे, छाप लें इसको। दिल ये मेरा तुमसे कुछ कह रहा है, सुनो ना। दिल ये मेरा तुमसे कुछ कह रहा है, सुनो ना। मेरा दिल तुमसे सिर्फ और सिर्फ सवाल कहेगा। सवाल नंबर 1, आओ सवाल नंबर 1। अरे सब याद आ जाएगा धीमे धीमे, सब याद आ जाएगा। यहाँ पे एक इंडक्टेंशन नहीं, यहाँ पे एक इंडक्टर, यहाँ पे एक एसी सोर्स। इंडक्टर की value L is equals to 2 henry, V is equals to टिंग डिंग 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 टिंग डिंग डिंग 10 sin 10t plus 30 degree. हाँ ये क्या है, ये फेज है इसका। 10 sin omega t plus कुछ 5 वगैरह थी, हो जाएगा मतलब, ठीक है छोड़ दो। तो ये भी, ये V not हो जाएगा, इतना तो समझ ही रहे होगे। V is equals to V naught sin, ये ओमेगा हो गया और ये कुछ है। खैर हमसे कहा find the equation of current versus time, also calculate, time pass सवाल, IRMS। Previous lecture में पढ़ा था I naught by root 2, वही।
तो यार अब थोड़ा दिमाग लगाते हैं, अब ऐसा नहीं कि पूरा डिराइव करेंगे बार बार, ऐसे बेवकूफ थोड़ी ना है। अब यार हमने देखा इंडक्टर है तो करंट लैग करेगा 90 डिग्री, यानी करंट का फेज इसके फेज से 90 डिग्री पीछे है। तो अगर हम करंट की इक्वेशन लिखना चाहें तो हम लिखेंगे I is equals to कुछ I naught sine, इसका फेज पूरा उठा के चिपकाओ, 10t plus 30 minus 90। Sir यहाँ पे omega t minus pi by 2 क्यों नहीं हुआ? वहां पे v की वैल्यू में सिर्फ ओमेगा t था, यहाँ v का फेज पूरा ये है। करंट v के फेज से 90 डिग्री पीछे होगा, omega t minus pi by 2 हो ये जरूरी नहीं है। कॉन्सेप्ट ये है कि करंट इसके फेज से 90 डिग्री पीछे रहेगा, इसका जो भी फेज जो भी एंगल उससे 90 डिग्री पीछे, किसमें? इंडक्टर में। और रेजिस्टर होता तो करंट की यही इक्वेशन बनती, 10t plus 30, I naught की वैल्यू निकाल लेते हैं। अब I naught कैसे निकालोगे? I naught कैसे निकालोगे? I naught is equals to V naught by XL। V naught की वैल्यू दिख रही है, मैक्सिमम वैल्यू 10, V की पीक वैल्यू 10 है। XL क्या होता है? XL होता है ओमेगा L। Omega कहां पे है? ये रहा। देखो V की इक्वेशन ऐसी है, लिखिए ये V is equals to, यहाँ लिख के दिखाता हूँ, V की इक्वेशन ऐसे लिखिए, V is equals to V naught sine omega t plus phi, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। तो ये V naught हो गया, ये 10 क्या बन गया? ओमेगा। तो 10 इंटू L, L कितना है? 2, तो 20 यानी 10/20 यानी 0.5, ये मैक्सिमम करंट हो गया। तो I is equals to 0.5 sine 10t minus 60 degree, देखो इससे 90 डिग्री पीछे, खत्म, बन गया equation of current versus time. Also calculate IRMS। अरे यार ये तो हलवा है। IRMS क्या होता है? I naught by root 2, I naught की वैल्यू कितनी है? 0.5 बटे रूट 2। नोट करें, नोट करें और एक चीज समझ लो, ये लिखना सही है, पर अगर आप ये लिख देते हो तो ये गलत हो जाएगा। Current is equals to potential upon inductive reactance गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि करंट और इसका फेज सेम नहीं है यार। ऐसा लिखते ना तो आप लिखते 10 sin 10t plus 30 V, I is equals to ये लिखते, उसको डिवाइड कर देते आप 20 से, XL की वैल्यू से, तो आंसर आता 0.5 sin 10t plus 30, जो कि गलत होता। अगर यहां से आप I निकालोगे तो गलत आएगा भाई, ये इक्वेशन वैलिड नहीं है AC में। पीक वैल्यू निकाल सकते हो ऐसे, बट करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यू लिखने के लिए आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि इंडक्टर में करंट 90 डिग्री पीछे चल रहा है। ये लगाओगे तो लिखोगे I is equals to ये वैल्यू डिवाइडेड बाय 20, तो आंसर आप दे दोगे 10 डिवाइड बाय 20 यानी 0.5 sin 10t plus 30, जो कि गलत होगा। ये लिखना गलत है, वो लिखना सही है पीक वैल्यू के लिए। नोट करें, पीक के लिए लिखो, RMS के लिए लिखो, RMS के लिए भी लिख सकते हो। अरे यार इधर भी √2 से डिवाइड कर दो, इधर भी √2 से डिवाइड कर दो, √2 से डिवाइड, √2 से डिवाइड, क्या बन जाएगा IRMS, वो बन जाएगा VRMS, वो सही है। बट इंस्टेंटेनियस के लिए नहीं लिख सकते आप। I at any time t is equals to V at any time t upon XL नहीं लिख सकते। इससे जो करंट की इक्वेशन बन रही है वो यही इक्वेशन यही फेज लेके आ जाएगी। समझ गए होंगे अब तक, मिटा रहे हैं इसको। ओके, XL निकालना आ गया, ओमेगा L, ठीक है। एक ग्राफ छोटा सा देख लो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट मान लो पूछ ले, XL versus frequency. Frequency होता है ना कितने number of cycle per second AC बना रहा है, वही XL versus frequency. देखो XL की वैल्यू कितनी है, ओमेगा L। क्या आपको ये पता है कि ओमेगा को हम 2 पाई f लिखते हैं, where f is the frequency। अगर एग्जाम में लिख के आया कि किसी AC current की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, 50 ही लिखता है भारत के सवालों में, भारत में फ्रीक्वेंसी AC की 50 है, घर में जो करंट आ रहा है वो एक सेकंड में 50 साइकिल चलता है, एक सेकंड में 50 साइकिल। तो मान लो देता है फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, तो क्वेश्चन कैसे बढ़ाओगे, ओमेगा निकाल के, यहाँ 50 रख के जो भी है मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। खैर एनीवेज, तो XL की वैल्यू क्या लिख सकते हैं हम, 2 पाई FL लिख सकते हैं। XL is equals to omega की जगह 2 पाई FL। अब यहां से XL और फ्रीक्वेंसी ग्राफ देखो, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का बनेगा, ये XL versus omega भी ऐसे ही बनेगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। बोलो सही है, ओमेगा की जगह 2 पाई FL लिख दो तो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्लियर है? तो जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इंडक्टिव रिएक्टेंस की वैल्यू बढ़ती जाएगी। अच्छा मान लो हमारे पास कोई कांस्टेंट करंट हो, सर ये सब बातें हम लोग पहले क्यों नहीं किया आज से आज तक, ये सारी बातें समझा रहे हैं। कोई कांस्टेंट करंट हो, जैसे हमने जितने भी बैटरी वाले सवाल किए सब में हमने कांस्टेंट करंट यूज किया था ना। बैटरी वाले जितने भी सवाल किए करंट इलेक्ट्रिसिटी में, इन करंट इलेक्ट्रिसिटी क्या हमने कोई वेरिएबल करंट लिया था उधर? Constant current. अगर कोई कांस्टेंट करंट है बच्चों तो उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी? जीरो। अरे DC current, DC current, DC ले लो, चलो कांस्टेंट रखते हैं, डीसी करंट। सर डीसी तो वेरिएबल होता है, वेरिएबल होता है पर फ्रीक्वेंसी तो जीरो होती है ना, क्रॉस तो करेगा नहीं। तो अगर आपके पास कोई कांस्टेंट करंट है, कोई डीसी करंट है, तो वहां पे फ्रीक्वेंसी कितनी आती थी? जीरो आती थी। हम ये बता रहे हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी जब आपने पढ़ा तो ये चीज क्यों नहीं पढ़ी, सिंपल भाषा में। तो जब आप करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ रहे थे तो वहां पे करंट की फ्रीक्वेंसी जीरो थी। जब करंट की फ्रीक्वेंसी जीरो होगी बच्चों तो उस केस में एक्सएल भी कितना होगा? जीरो। तो वहां कोई इंडक्टिव रिएक्टेंस जैसी चीज बन ही नहीं रही थी, इसीलिए वहां पे इसको नहीं पढ़ा। जब बैटरी लगा दोगे सर्किट में तो इंडक्टिव रिएक्टेंस का कोई एग्जिस्टेंस नहीं होगा, क्योंकि हमारे सिलेबस में बैटरी कांस्टेंट करंट देती है जिसकी फ्रीक्वेंसी जीरो होती है। तो बैटरी वाले सवालों में इंडक्टिव रिएक्टेंस का कोई लेना देना नहीं है जब तक वो एसी का सिंबल ना बना हो। छाप लिया। अब इसी में देखो एक हलवा से सवाल दे दो, क्या सवाल क्या है, 2 रुपीज क्वेश्चन। अरे पूछ लेता है, सवाल के बीच में कहीं कहीं आ जाएगा। जैसे मान लो आपसे कह दिया find inductive reactance of an inductor L is equals to 2 Henry connected to an AC of frequency 50 Hertz। बताओ क्या पूछा है? Inductive reactance XL is equals to omega L, omega की वैल्यू 2 पाई FL, 2 पाई फ्रीक्वेंसी की दे रखी है 50, L की वैल्यू कितनी है 2, खत्म। कितना हो गया 200 पाई। यूनिट क्या होगी? ओम। निकाल सवाल, ऐसी बस बता रहे थे आपको कैसे निकालना है एक्सएल, फ्रीक्वेंसी दी हो तो 200 पाई ओम। समझ में आ रहा है? नोट करें। बहुत। तो ये समझ गए कि यहाँ पे करंट पीछे चल रहा है, आई नॉट वगैरह निकालना पड़ेगा और तब सवाल बनाना पड़ेगा। हम आते हैं अपने तीसरे सर्किट एलिमेंट पे जो कि है प्योर कैपेसिटिव सर्किट। आज कॉम्बिनेशन नहीं ले रहे, अगले लेक्चर में कॉम्बिनेशन होगा। प्योर कैपेसिटिव सर्किट देखो जरा, ये हमने एक कैपेसिटर ले लिया, ये एक AC apply किया, V is equals to V naught sine omega t, इसका कैपेसिटेंस मान लो C। अब इसमें कैसे लिखें किरचॉफ लॉ वगैरह, देखो थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि ये पॉजिटिव से कनेक्टेड है और ये नेगेटिव, लगातार वैसे टर्मिनल चेंज होता रहेगा क्योंकि AC current है। थोड़ी देर के लिए एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे मान लिया कि करंट ऐसे जा रहा है और ये इंस्टेंट बना हुआ है, ठीक है। इस इंस्टेंट पे किरचॉफ लॉ लगाते हैं, किरचॉफ लॉ लगाते हैं, इसका पोटेंशियल V, capacitor का पोटेंशियल कितना होता है, मान लेते हैं इस तरफ चार्ज प्लस Q आया है, इस तरफ चार्ज माइनस Q आया है, तो कैपेसिटर का पोटेंशियल होता है Q by C is equals to 0। Minus क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ देखो पॉजिटिव से, जैसे वहां इंडक्टर में पॉजिटिव से नेगेटिव, यहाँ positive, minus Q by C। तो यहाँ से आप लिख सकते हो V is equals to Q by C, Q is equals to CV। अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आया तो ये तो आता ही होगा आपको, यहाँ साइड में लिख लेते हैं, कहाँ लिखे, यहाँ लिखते हैं V minus Q by C is equals to 0 लिखा, इसको V को पॉजिटिव, यहाँ से यहाँ गए नेगेटिव, इसमें पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है Q by C, V is equals to Q by C लिखा और Q is equals to CV लिखा। यार ये तो पता ही होगा, कुछ नहीं पता तो, कि अगर आप एक कैपेसिटेंस को, कैपेसिटर को V potential पे अप्लाई कर दोगे तो क्या मिलेगा, Q is equals to CV, ये तो पता होगा। तरीका वैसे यही करने का, किरचॉफ लॉ लगा के लूप बनाओ V और ये potential minus Q by C, या Q is equals to CV। Q is equals to CV को आगे बढ़ाते हैं, V की वैल्यू पुट कर दो, C V naught sine omega t। अब अपने को क्या चाहिए होती है, करंट की इक्वेशन, अपने को देखना है करंट इन फेज है कि फेज में नहीं है। यार करंट कैसे आएगा, चार्ज है, क्या करंट ऐसे आ सकता है, I is equals to dQ by dt, yes आ सकता है। इसको डिफरेंशिएट कर दें, चार्ज को डिफरेंशिएट करो, C V naught constant, sine omega t का डिफरेंशिएशन कॉस ओमेगा टी, और साथ में एक ओमेगा से मल्टीप्लाई, डिवाइड नहीं करना, डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, और साइन का differentiation plus cos omega t है ना, इंटीग्रेशन में माइनस होगा। तो I is equals to क्या आ रहा है देखो जरा, I is equals to omega C V naught cos omega t। हाँ ये क्या बन गया, अगर मैं, हाँ थोड़ा अजीब लगेगा, पर अगर मैं इस पूरे को आई नॉट मान लूं, I is equals to I naught cos omega t, I है कुछ तो काम बना, पर इसमें कुछ we not से डिवाइड नहीं हो रहा, मल्टीप्लाई हो रहा है। संभाल लेंगे, संभाल लेंगे, देखो कैसे संभालेंगे, अपन सब संभाल लेंगे। Let I naught is equals to, इसी को माना है, लिखो यही लिखो, ओमेगा सी we not. हम चाहते थे कि we not divide by कुछ रेजिस्टेंस जैसा दिखे, I naught is equals to V naught upon 1 by omega C। अपन ने दिमाग लगा लिया, इसको नीचे लाके 1 बाई ओमेगा सी लिख दिया, और ये 1 बाई ओमेगा सी कुछ रेजिस्टेंस जैसी क्वांटिटी लग रही है।
I naught is equals to V naught by XC, zeta C बोल लो। ये है inductive capacitance, sorry capacitive reactance. देखो रिएक्टेंस बोलते हैं, गलती से निकला एकदम मुंह से <laughs> रट के नहीं बोल रहा। देखो हाँ, रिएक्टेंस बोलते हैं जब आपके पास सिंपल एक एलिमेंट हो, जैसे मान लो इंडक्टर हुआ या कैपेसिटर हुआ, जब दो दो आएंगे या तीन तीन एलिमेंट आएंगे तब हम इंपिडेंस वर्ड यूज करेंगे। सब रेजिस्टेंस जैसी चीजें हैं। देखो सिर्फ रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस बोल दिया, इंडक्टर आया तो क्या बोला हमने, इंडक्टिव रिएक्टेंस, कैपेसिटर आया तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस, और अभी दो दो तीन तीन आएंगे तब इंपिडेंस बोल देंगे। एनीवेज इसकी यूनिट क्या होगी, वही ओम की होगी भाई। ध्यान देखो इधर एम्पियर इधर वोल्ट, तो नीचे डेफिनेटली क्या आना चाहिए, ओम, तभी तो आएगा ना एम्पियर। तो ये हमको मिल गया रेजिस्टेंस का इक्विवेलेंट कैपेसिटिव सर्किट में, क्या XC। XC की वैल्यू कितनी है, 1 बाई ओमेगा सी। ध्यान से, XC की वैल्यू कितनी है, 1 बाई ओमेगा सी। इसमें बच्चे बहुत गलती करते हैं, XC को ओमेगा सी याद कर लेते हैं, सब गड़बड़ हो जाता है। अरे यहाँ ओमेगा सी साथ में आया है, उसको नीचे भेजना पड़ेगा रे भाई। आई नॉट की value V naught by XC, V naught by XL या we not by are. आसान है, we not by are में तो आर तो आर होता है, we not by XL में XL omega L, V naught by XC में XC is 1 by omega C. अब आते हैं फेज वगैरह वाली बात पे। तो हमने कहा ये I is equals to I naught cos omega t तो समझ में आता है, इसको साइन में कन्वर्ट करते हैं। तो cos theta को हम क्या लिख सकते हैं, cos theta को हम दो चीज लिख सकते हैं। cos theta में दो तरह से मिल सकता है, साइन 90 माइनस थीटा से भी मिल सकता है और साइन 90 प्लस थीटा से भी मिल सकता है। कौन सा बेटर होगा? थीटा क्या है, ओमेगा टी, यानी cos omega t, सुन लो, साइन 90 माइनस ओमेगा टी से भी आ सकता है, साइन 90 प्लस ओमेगा टी से भी। कौन सा ले? यहाँ तो बाहर भी माइनस नहीं है, ओमेगा टी तो पॉजिटिव चाहिए ना, तो ये वाला लेना चाहिए ना इस बार। तो इस बार हमने लिखा I is equals to I naught sine omega t plus 90 degree, बोला ऐसे लिख सकते हैं या पाई बाई 2 लिख दें, sine 90 plus theta is cos theta. 90 minus क्यों नहीं लिखा, ये वाला लिखते तो ओमेगा टी नेगेटिव में होता, ये नहीं करना। अब बताओ क्या करंट और पोटेंशियल सेम फेज में है या डिफरेंट फेज में है? डिफरेंट फेज में है। करंट आगे हो गया इस बार, कितना, 90 डिग्री।
Current leads, lag नहीं, current leads potential by 90 degree. दिख रहा है, 90 डिग्री से आगे जा रहा है। क्या लिखोगे स्टेटमेंट? स्टेटमेंट लिखोगे current leads potential by 90 degree. Resistance में साथ में था, इंडक्टर में 90 डिग्री पीछे था और कैपेसिटर में 90 डिग्री आगे। फेज डिफरेंस दिख रहा है, ये फेज इसका ओमेगा टी, इसके omega t plus pi by 2। Current इससे पाई बाई 2 आगे चल रहा है। नोट करें सारी चीजें। आइए फिर इसका phasor diagram वगैरह बनाते हैं। नोट करें, current leads potential by 90, inductor में लैग, कैपेसिटर में लीड। छाप लिया, मिटा रहे इसको, ओके। I not की वैल्यू किससे आ रही है? V naught by XC से आ रही है। XC क्या है हमारा? कैपेसिटिव रिएक्टेंस है, उसकी वैल्यू कितनी है? 1 बाई ओमेगा सी। अभी सवाल करते हैं इसका भी। आइए पहले हम बनाते हैं phasor diagram. Phasor diagram ये हमने बनाया V naught, यहां से कितना आगे ओमेगा टी। हमने क्या लिया? हमने लिया है V is equals to V naught sine omega t। और भी कुछ ले सकते थे, यहाँ cos omega t भी ले सकते हैं, ऐसी बातें समझ लो। फिर करंट को भी cos में चेंज करने की कोशिश करना। और करंट क्या आ रहा है? I naught sine omega t plus pi by 2, यानी करंट इससे 90 डिग्री आगे है, तो पहले ओमेगा टी एंगल चलो, फिर 90 डिग्री और चलो, ये रहा आई नॉट. बोलो समझे? करंट के लिए देखो V के लिए कितना चलना था, सिर्फ ओमेगा टी, काम खत्म। करंट के लिए ओमेगा टी भी चलो, फिर 90 और चलो, ओमेगा टी भी, फिर 90 और चलो। Current leads potential by 90 degree, current leads potential या EMF by 90 degree. इसका सिंपलर अगर बनाए हम तो इसको बहुत सिंपल में है, तो सिंपल बनाए में हम क्या बनाएंगे? सिंपल बनाए में हम ऐसे बना देंगे, इससे करके। इस बार आगे कौन है? करंट, तो करंट को यहाँ बैठा लो, V को यहाँ बैठा लो, 90 डिग्री का डिफरेंस। इंडक्टर में उल्टा था, वहां पे करंट पीछे था 90 डिग्री। एकदम सिंपल बना लिया हमने, यार इसी को उठा के ऐसे रख दिया। क्लियर है? नोट करें phasor diagram.
करंट आगे है, ओमेगा टी से 90 डिग्री आगे बन गया। बढ़िया। आइए वेव डायग्राम भी देखना है इसका, आओ दिखा देते हैं। चाहो तो आप खुद से बना सकते हो वेव डायग्राम। ये जनरल वेव डायग्राम है, जनरल मतलब पर्टिकुलर इक्वेशन, इस इक्वेशन का v is equals to v naught sine omega t, इस वाली इक्वेशन का अलग अलग इक्वेशन पे अलग अलग कहानी होगी। और I is equals to I naught sine omega t plus pi by 2। ये ग्राफ बन गया मान लो v का। अभी को बताओ, जब टाइम जीरो रखोगे तो v कितना आएगा? जीरो, सही है। जब टाइम जीरो रखोगे तो I कितना आएगा? बोलो। जब टाइम जीरो रखोगे जीरो हो जाएगा। sin 90 की वैल्यू 1, तो करंट आएगा I not, यानी जब ये जीरो है v, तब करंट पॉजिटिव में अपने मैक्सिमम पे है। टाइम जीरो रखो ये जीरो, sin 90 is 1, तो करंट कितना आया? I not. तो यानी जब ये मैक्सिमम तब करंट फिर जीरो, जब ये यहाँ पे जीरो हुआ तब करंट नेगेटिव में मैक्सिमम, ये बनेगा ग्राफ। जब पोटेंशियल जीरो है, करंट ऑलरेडी मैक्सिमम वैल्यू पे बैठा है, है ना। ये प्लस कॉस थीटा का ग्राफ है, प्लस कॉस थीटा का ग्राफ ओरिजिन से ऊपर, माइनस कॉस थीटा का ग्राफ ओरिजिन से नीचे से स्टार्ट होता है। बाकी बनने तो सब वही जुम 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 है। क्लियर हुई बात? यानी यहाँ पे भी वो कहानी तो यहाँ पे भी है क्या, कि जब करंट मैक्सिमम है तब पोटेंशियल मिनिमम है। ये इंडक्टर में भी है और ये कैपेसिटर में भी है। क्लियर है? मिटा दें। ओके, आइए इसके सवाल करते हैं प्योर कैपेसिटिव सर्किट के। क्वेश्चन नंबर 1, सब आ जाएगा। यहाँ हमने एक कैपेसिटर लिया C, इसको रिवाइज कर लेना बस एक बार। यहाँ पे हमने ये लगाया, let this be V is equals to 10 sin 10t। Capacitor ले लेते हैं 2 microfarad. Find equation of current versus time.
Calculate I average for full cycle, half cycle. ये सब आप पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हो, फिर भी हम दे रहे हैं, ठीक है। और क्या निकालोगे, XC XC तो निकालना ही पड़ेगा। चलो शुरू किया जाए और शुरू करें। करंट की इक्वेशन लिखें, क्या लिखोगे, I is equals to I naught। करो, अच्छा ट्राई करो पॉज करके, इसको किससे कंपेयर कर लेना, इसको इससे, V is equals to V naught sine omega t से। देखो ओमेगा की वैल्यू हो गई, ये V naught की वैल्यू। कई बार सीधा फ्रीक्वेंसी दे देगा सवाल में, तो फ्रीक्वेंसी से ओमेगा बना लोगे ना, 2 पाई एफ करके। किया जाए, चलो हम करने जा रहे हैं, 1 2 3 4। I is equals to I naught sine omega t plus pi by 2। तो I is equals to I naught निकालना पड़ेगा। I naught की वैल्यू कितनी होगी बोलो, I naught will be V naught by XC, यानी V naught by 1 by omega C। XL omega L था, ये 1 बाई ओमेगा सी आ रहा था, याद है। तो I naught is equals to V naught upon 1, V naught की वैल्यू रखते हो, V naught कितना है 10, 10 अपॉन 1 अपॉन ओमेगा कितना है 10, और C कितना है 2 माइक्रोफाराड, यानी 2 into 10 to the power minus 6, 2 into 10 to the power minus 6। तो यहाँ से आई नॉट कितना आएगा बोलो जरा, 10 दूना 20, ऊपर आके हो गया ये 200, 200 इंटू 10 की पावर माइनस 20, ऊपर आके हो गया 200 इंटू 10 की power minus 6, 2 into 10 to the power minus 4 ampere. This is peak current. यहाँ डाल दो 2 into 10 to the power minus 4 sine omega की वैल्यू कितनी है ये 10 t plus pi. आ गई करंट की इक्वेशन। और क्या पूछा है, I average for full cycle. ये आपने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, फुल साइकिल का I average कितना आएगा 0। अगर ये साइन का ग्राफ है, कॉस का ग्राफ है, तो फुल साइकिल का एवरेज 0। और हाफ साइकिल का कितना होता था average current, 2 I naught by pi। ये सब पिछले क्लास में हमने आपको पढ़ाया था। 2 I naught by pi, half cycle का आई नॉट की value 2 into 10 to the power minus 4 upon pi. Clear है? एक और सवाल करेंगे इसका। अच्छा, इसमें भी ये चीज याद रखना, ये नहीं लिखना I at t time is equals to V at t time divided by XC, ये गलत हो जाएगा। क्यों, समझ रहे हो ना प्रॉब्लम क्या है, करंट इसके साथ फेज में नहीं है, इक्वेशन खुद से लिखनी पड़ेगी 90 डिग्री पीछे करके। मिटा रहे हैं? ओके, आज का लेक्चर बहुत बढ़िया से पढ़ के रिवाइज करके बैठना, तभी नेक्स्ट लेक्चर में बहुत मजा आएगा।
नेक्स्ट लेक्चर में कॉम्बिनेशन होगा ना इनका, तो बहुत मजा आएगा। चलो एक सवाल और कर लो, फिर लेक्चर बंद करते हैं आज का। यहाँ एक कैपेसिटर लगा है C is equals to 5 microfarad का, और यहाँ पे एक AC source लगा दिया जिसका पोटेंशियल नहीं दिया। हमसे बोला किसी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे जो करंट है वो है I is equals to 5 sin 50t plus 30 degree. Current दे दिया हमको, किसी इंस्टेंट पे करंट दिया है I, यहाँ पे करंट दिया है at some time I which is equals to 50 sin 5 sin 50t plus 30 degree. हाँ चलो सही है। फाइंड V। तो क्या हुआ, सब चेंज हो सकता है, केवल V पूछ रहे। बताओ कैपेसिटर में कौन आगे होता है? करंट, यानी पोटेंशियल पीछे होगा। तो V की इक्वेशन क्या बनाओगे? V is equals to V naught sine, current lead करना है, करंट इससे 90 डिग्री आगे होना है, ये इससे 90 डिग्री पीछे, तो इसका पूरा फेज उठा लो, 50t plus 30 minus 90। सब वहां तो करंट में, अरे कॉन्सेप्ट पकड़ो भाई, इन दोनों में से आगे कौन है? Current leads potential by 90 degree in capacitive circuit, in pure capacitive circuit. तो ये 90 डिग्री आगे होना चाहिए, तो ये उससे 90 डिग्री पीछे कर दिया। अब बताओ V naught की वैल्यू चाहिए, तो V naught की वैल्यू कैसे निकलेगी, कैसे निकलेगी? I naught की वैल्यू बोलो कितनी है? V naught by XC। यहाँ से V naught की वैल्यू कितनी हो जाएगी? I naught into XC, यानी I naught into XC is 1 by omega C। I naught कितना दे रखा है? ये रहा I naught, I is equals to I naught sine omega t, यानी 5 1 बाई ओमेगा कितना रहा? Omega t। अरे ये ऐसी इक्वेशन है, I is equals to I naught sine omega t plus 5। तो ओमेगा की वैल्यू कितनी है? 50, और C कितना है? 5 into 10 to the power minus 6 microfarad है ना। 5 से 5 मर जाएगा, 10 की पावर -6 ऊपर ले आओ, कितना आ रहा? V naught is equals to 5 into 1 upon, ये हो गया I naught, omega हो गया 50 और C हो गया 5 into 10 power -6। सही कर रहे हैं ना? 5 से 5 कट गया, 10 पावर -6 ऊपर जाके 10 पावर 6, उसको हम लिख सकते हैं 100 इंटू 10 की पावर 4 अपॉन 50, ये हो गया 2, 2 into 10 to the power 4 volt V naught की value. So V is equals to 2 into 10 to the power 4 sin 50t minus 60 degree। ये हो गई equation of V versus time. Clear है आज के लेक्चर में तीनों चीजें? क्या क्या चीजें हमने आपको आज बताई कि रजिस्टर के केस में करंट और पोटेंशियल सेम फेज में, इंडक्टर के केस में करंट लैग्स बिहाइंड पोटेंशियल कितना, 90 डिग्री। अब जो भी पोटेंशियल दे रखा है उसके फेज को 90 डिग्री पीछे लिख दो करंट के लिए। और कैपेसिटर के केस में current leads potential by 90 degree, potential का जो भी फेज दे रखा है उस पर 90 डिग्री जोड़ दो। लिख दें एक बार इसको। सर्किट थ्योरी का फर्स्ट लेक्चर खत्म होता है, अगले लेक्चर में आप कॉम्बिनेशन देखोगे RL circuit, RC circuit और LC circuit. वैसे प्योर LC बना नहीं सकते बट हम देखेंगे उसको। तो आज हमने क्या क्या देखा? प्योर रेजिस्टिव देखा, और क्या देखा? प्योर इंडक्टिव देखा, और क्या देखा? प्योर कैपेसिटिव देखा। ठीक है, अगला लेक्चर यहीं से स्टार्ट करेंगे। प्योर रेजिस्टिव में हमने क्या देखा? Simple, if V is equals to V naught sin omega t, then I is equals to I naught sin omega t and I naught is equals to V naught by R। और हम phasor diagram बनाए सिंपल वाला, तो V ऐसे I ऐसे। फिर हमने प्योर इंडक्टिव सर्किट देखा, V is equals to V naught sin omega t, current lag करेगा 90 degree, I naught sin omega t minus pi by 2। I naught की वैल्यू चाहिए तो V naught by XL। XL की वैल्यू क्या होती है? XL is equals to omega L। Omega क्या होता है? 2 pi f। Phasor diagram की बात करें तो करंट पीछे है, पोटेंशियल आगे है, तो ये रहा पोटेंशियल, ये रहा करंट, ये 90 डिग्री। फिर हमने बात की प्योर कैपेसिटिव सर्किट की। बताओ अपने आप, अब बताते जाओ, बोलो। V is equals to V naught sin omega t, I is equals to I naught sin omega t plus 90 degree, current lead करता है। I naught की वैल्यू क्या होगी? V naught by XC। XC की वैल्यू क्या होगी? 1 by omega C। Phasor diagram बनाए तो करंट लीड कर रहा है तो आगे करंट, पीछे पोटेंशियल, कितना? 90 डिग्री। तेज तो नहीं लगा? समझ में आया? बहुत बढ़िया। तो ये समरी थी और इसी समरी से हम अगला लेक्चर अपना स्टार्ट करेंगे। phasor diagram बढ़िया से देख लेना और ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट आज पढ़ लेना। तो यहीं पे इस लेक्चर को हम करते हैं समाप्त। एक ग्राफ छूट गया मेरे से, छोटा सा प्यारा सा, XC versus frequency, XC versus frequency, छोटी सी बात, जैसे हमने XL versus frequency लिया था, तो XC versus frequency और यहीं बना देते हैं, की फर्क पैंदा भाई। ओमेगा को आप क्या लिख सकते हो? 1/2 पाई FC। तो XC versus frequency का ग्राफ कहाँ बनाओ? XC versus frequency graph यही बनाते हैं।
XL is equals to omega L, sorry, XC is equals to 1 by omega C, omega is 2 pi F into C। तो XC versus F का ग्राफ, XC versus F का ग्राफ ऐसा बनेगा। देखो इनवर्सली प्रोपोर्शनल दिख रहा है, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी XC घटता जाएगा। XC versus omega graph भी यही बनेगा, ऐसा। इसको नोट कर लो। जब फ्रीक्वेंसी जीरो होगी तो XC infinite हो जाएगा, जब फ्रीक्वेंसी जीरो रख दोगे DC case में तो XC infinite. Note कर लो एक छोटी सी चीज, शार्पली XL directly proportional था और ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी से। हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था, इसका ग्राफ बना के छोड़ देते हैं। XL is equals to omega L, omega is 2 pi F L, और मैंने कहा था कि phasor diagram, हाँ करंट लीड्स, तो ये रहा करंट, ये पोटेंशियल 90 डिग्री। तो यहीं पे इस लेक्चर को समाप्त करते हैं। इसको अच्छे से रिवाइज कर लेना कि कौन किस में लीड करता है, किस में लैग करता है, XL क्या है, XC क्या है, यही बातें थी। अब आसान लग रहा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में इनको कंबाइन करेंगे और तब देखो क्या मजा आएगा। तो पढ़ाई करते रहें, ऑल the very best.